अस्सलाम वालेकुम class fifth I hope you all are fine. मेरी जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें मैंने आप लोगों को पेज नंबर 111 का क्वेश्चन नंबर फोर समझाया था, जो कि एक वर्ड प्रॉब्लम थी। आज हम लोग पेज नंबर 111 का क्वेश्चन नंबर फाइव कर रहे हैं। अच्छा क्लास, मेरे पास जो कमेंट्स आ रहे हैं उसमें एक था कि बीच में से क्वेश्चन नंबर टू मिसिंग है, या बीच में अगर आप लोग के पास मतलब क्वेश्चन सिक्स के बाद अगर फोर आ रहा है तो बेटा ये जो सीक्वेंस है ये इस वजह से चेंज हो रही है कि इसमें से बहुत मतलब बीच में कुछ सवाल ऐसे हैं जो मैं ख़ुद से इंक्लूड करवा रही हूँ, आपकी बुक में नहीं है। सही है? अगर ऐसा हो कि आप लोगों की मैंने छः सवाल ख़ुद से कराएँ, फिर आप लोगों के अचानक बीच में क्वेश्चन नंबर फोर आ जाए, तो बेटा ये इसलिए आ रहा है क्योंकि फिर मैं वो बुक से उठाती हूँ। मैं आप लोगों को सीक्वेंस से काम करवा रही हूँ। अगर कोई वर्किंग बुक में नहीं दी हुई, मुझे खुद से इंक्लूड करवानी पड़ रही है, तो मुझे उसको क्वेश्चन नंबर तो देना पड़ेगा। इस वजह से आप लोगों की है ना क्वेश्चन नंबर्स अगर आगे पीछे हो जाएँ तो काइंडली आप लोग परेशान नहीं हुए होइएगा। बस जो आप लोगों की डायरी में क्वेश्चन मेंशन है ना, जो डेली आप लोगों को डायरी आ रही है, बस आप लोगों ने उसी पे फोकस करना है, सही है? और उसी के हिसाब से आप लोगों ने वर्किंग भी करनी है। अब आ जाते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है, a basin can hold eight thousand five hundred forty two millilitre of water. एक जो बेसन होता है वो कितना पानी होल्ड करता है? Eight thousand five hundred forty two litre millilitre of water. Millilitre और लीटर आप लोगों को मैं पढ़ा चुकी हूँ, मैंने आप लोगों को सारी यूनिट्स बता दी कि एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, एक किलो में कितने ग्राम होते हैं, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं और एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, ये सब मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। The basin can hold zero point four fifty eight litre more water than a fish tank. वो बेसन में है, जो वो बेसन है वो zero point four fifty eight litre ज़्यादा पानी स्टोर कर सकता है या होल्ड कर सकता है फ़िश टैंक के मुकाबले में। How much water can the fish tank hold, मुझे बताना है कि कितना पानी फ़िश टैंक होल्ड कर सकता है। Express your answer in litres, मुझे अपना आंसर किस में देना है, लीटर में देना है। जब आंसर लीटर में दिया हुआ है और एक वैल्यू मुझे लीटर में दी हुई तो ऑब्वियसली मुझे जो दूसरी पहली वाली वैल्यू है मिली लीटर में उसको किस में चेंज करना पड़ेगा, लीटर में चेंज करना पड़ेगा। और जब हमारे पास दोनों वैल्यूज़ लीटर में आ जाएंगी तो जब बेसन कित-, में कितना पानी है, बेसन कितना पानी होल्ड कर सकता है और बेसन फ़िश टैंक के मुकाबले में कितना पानी होल्ड कर सकता है, इन दोनों को मैं आपस में सब्ट्रैक्ट कर दूंगी तो मुझे किसका अमाउंट आ जाएगा, फ़िश टैंक का अमाउंट पता चल जाएगा कि फ़िश टैंक कितना पानी होल्ड कर सकता है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, सॉल्व की हेडिंग डालेंगे, सही है। सबसे पहले हमने क्या करना है, मिली लीटर वाली वैल्यू को लीटर में चेंज करना है। First we change M L into L. Millilitre को किसमें चेंज करना है हमें? सबसे पहले लीटर में चेंज करना है। और मैंने आप लोगों को बताया था कि मिलीलीटर छोटा है और लीटर क्या है, बड़ा। और जब छोटे यूनिट से बड़े यूनिट की तरफ जाते हैं तो हमेशा कन्वर्जन किस में लगती है, डिवाइड में। 8542 मिलीलीटर है मेरे पास, इसको लीटर में चेंज करना है तो 8542 को डिवाइड कर देंगे हम 1000 से, तो जो आंसर आएगा वो किस में आएगा मेरे पास, लीटर में आएगा। अब मैं क्या करूँगी, इसको 1000 से डिवाइड कर दूँगी। 8542, 8542, 1000 का टेबल इतना पढ़ना है, या तो 8542 आ जाए या इससे छोटा आ जाए। तो एट थाउजेंड का टेबल 8 तक पढ़ूंगी, 8000, 2 में 0 लेफ्ट करा 2, 4 में से 0 4, 5 में से 0 5, 8 में से 8 क्रॉस। अब क्या करूँगी, जब 542 तो नहीं आएगा तो मैं क्या करूँगी, पॉइंट लगा के 0। 1000 का टेबल इतना पढ़ना है, या तो 5420 आ जाए, इससे छोटा आ जाए। थाउजेंड फाइव ज़ा फाइव थाउजेंड, अगेन 0 में 0 लेफ्ट किया 0, 2 में 0 लेफ्ट किया 2, 4 में 0 लेफ्ट किया 4, 5 में से 5 क्रॉस, पॉइंट लगा हुआ है, अगेन 0 ले लिया। 4200 से छोटा 4000, थाउजेंड फोर ज़ा फोर थाउजेंड, अगेन 0 में 0 लेफ्ट किया 0, 0 में 0 लेफ्ट किया 0, 2 में से 0 2, 4 में से 4 क्रॉस, पॉइंट लगा हुआ है, अब एक और 0 ले लिया, थाउजेंड टू ज़ा टू थाउजेंड। जब मैंने 8542 को 1000 से डिवाइड किया, आंसर क्या है मेरे पास, 8.542। क्यों, और आंसर किस में आया, अब लीटर में आया। क्यों, क्योंकि मैंने कन्वर्जन लगा दी, तो आंसर अब किस में आया है मेरे पास, लीटर में आया। तो बेसन कितना वाटर होल्ड कर सकता है, 8542 मिलीलीटर होल्ड कर सकता है। अब मैं जब लीटर में लेकर आई हूँ तो मैं लिखूँगी अब basin can hold 8.542 litre of water. पहले मिलीलीटर में था, अब लीटर में आ गया, सही है। अब क्या करूँगी, जब मैं 8.542 में से 0 पॉइंट, ये मेरे पास इतना पानी बेसन होल्ड कर सकता है और फिश टैंक के मुकाबले में इतना ज़्यादा पानी होल्ड कर सकता है, तो जितना होल्ड कर सकता है और फिश टैंक के मुकाबले में कितना ज़्यादा होल्ड कर सकता है, उसमें से उसको लेफ्ट करूँगी तो फिश टैंक का अमाउंट आ जाएगा, सही है। अब क्या करूँगी, इसको मैं माइनस करूँगी यहाँ पे 8.542। और बेटा आप लोग जिस तरह वर्किंग करते हैं मल्टीप्लाई माइनस प्लस साइड में एज इट इज़ करेंगे आप लोग, सही है, कोई गंदगी नहीं होगी। जहाँ आप लोगों के कट करने की वर्किंग हुई या बोरो करना है तो आप लोग वो किससे करते हो, अ, पेंसिल से, तो वैसे ही करना। ये इसको बोरो करेगा, ये 12, ये 3, 12 में से 8 लेफ्ट करे 4, 3 में से 5 नहीं जाता, अगेन बोरो करूँगी, 13 में से 5 गया 8, 4 में से 4 0, 8 में से 0 8। कितना आंसर आया मेरे पास, 8.084 litre. The fish tank hold, fish tank कितना पानी होल्ड करेगा? 8.084 लीटर ऑफ वाटर। सही है। आई होप आप लोगों को ये वर्ड प्रॉब्लम समझ आ गई होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।